हेलो दोस्तों, सिद्धांत IAS अकादमी कानपुर की ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। इससे पहले के अध्याय में हमने वर्णों के उच्चारण स्थान को देखा था। अपने इस चैप्टर में हम प्रयत्नों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि प्रयत्न होते क्या हैं। दोस्तों, जब भी वर्णों का उच्चारण किया जाता है तो मुख से कुछ चेष्टाएं की जाती हैं। इन्हीं चेष्टाओं, इन्हीं यत्नों को क्या कहा जाता है? प्रयत्न कहा जाता है। प्रयत्न दो प्रकार के होते हैं, आभ्यंतर प्रयत्न और बाह्य प्रयत्न। आभ्यंतर प्रयत्न यानी मुख के अंदर की गई चेष्टा परक क्रियाएं जो होती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? आभ्यंतर। आभ्यंतर यानी अंदर, मुख के अंदर की गई चेष्टा परक क्रियाएं। ये पांच प्रकार की होती हैं। और फिर आता है बाह्य प्रयत्न। बाह्य प्रयत्न वर्णों के उच्चारण का वह यत्न होता है जो फेफड़े से कंठ तक होता है, इसे क्या कहा जाता है? बाह्य प्रयत्न कहा जाता है। और मुख से बाहर ये होता है, ठीक है, मुख से बाहर होने की अपेक्षा होती है, इस वजह से इसे बाह्य कहा जाता है। और इनकी कुल संख्या ग्यारह होती है। आइए अब हम जान लेते हैं कि आभ्यंतर प्रयत्न जो पांच प्रकार के होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो पहला है स्पृष्ट, ठीक है, दूसरा है ईषत् स्पृष्ट, तीसरा विवृत, चौथा ईषत् विवृत और पांचवा है संवृत। तो स्पृष्ट, जब भी हम वर्णमाला पढ़ रहे थे तो उसमें हमने देखा था स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन ऐसे व्यंजन होते थे जिनके उच्चारण करते वक्त जीव्या उच्चारण स्थान को स्पर्श करती थी और ये और ये क से माँ तक के होते थे, ठीक है, क से माँ तक टोटल पच्चीस होते हैं, ठीक है, उन्हें हम स्पर्श कहते थे, वही स्पर्श को वो स्पृष्ट कहा गया है, ठीक है। तो आपको अब समझ में आ गया कि स्पृष्ट ही स्पर्श है। फिर बात करते हैं ईषत् स्पृष्ट की। हमारे पास दो शब्द हैं, ईषत् है और स्पृष्ट है। तो स्पृष्ट का तो मतलब हम समझ चुके हैं, ईषत् का मतलब होता है थोड़ा, यानी उच्चारण करने में जब भी जीव्या उच्चारण स्थान को थोड़ा सा ही स्पर्श करती है तो इसे हम क्या कहते हैं? ईषत् स्पृष्ट कहते हैं। कौन-कौन से वर्ण हैं? य, व, र और ल, यानी कि जो आपके ये अंतस्थ व्यंजन हैं जिन्हें आप अर्धस्वर भी कहते हैं, ये ईषत् स्पृष्ट के कैटेगरी में आते हैं। इसके बाद बात करते हैं विवृत की। तो वर्ण विशेष के उच्चारण में जब मुख विवर खुला रहता है तो मुख के इसी यत्न को क्या कहते हैं? विवृत कहते हैं। सभी स्वर के उच्चारण में मुख जो है वो विवृत प्रयत्न करता है। इसके बाद आता है ईषद विवृत। तो यहाँ पर भी हमारे पास दो शब्द हैं, ईषत और विवृत। विवृत का अर्थ हम जान चुके हैं और ईषत का हमें पता है, ईषत यानी थोड़ा, ठीक है। तो जब भी उच्चारण में जो मुख विवर है वो थोड़ा ही खुला रहता है। ये कौन कौन से हैं? श, स, स और ह, यानी श, स, स, ह, ये चारों क्या कहलाते हैं? ईषत विवृत कहलाते हैं। इसके बाद संवृत क्या है? वर्णों के उच्चारण काल में फेफड़े से निकलने वाले निश्वास का मार्ग जब बंद रहता है तो इसे संवृत कहते हैं, ठीक है। जैसे कि ह्रस्व अ, यानी जो छोटा आ है, और यही एकमात्र वर्ण है जो कि संवृत है, ठीक है। जब आप बोलेंगे तो आप देखेंगे थोड़ा सा अवरोध उत्पन्न होता है ऊपर आते वक्त अ, तभी ये बोला जा सकता है, ठीक है। तो हमने आभ्यंतर प्रयत्नों के पांचों प्रकारों को अच्छे से समझ लिया है। मैंने आपके लिए इसको ऐसे लिख दिया है, तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं इस चीज को। इसके बाद हम बात करते हैं बाह्य प्रयत्नों की, और बाह्य प्रयत्न कुल ग्यारह भेद होते हैं। तो हम एक एक करके देखते हैं वो ग्यारह भेद कौन-कौन से हैं। तो पहला हम देखते हैं, पहले तीन तो हैं विवार, श्वास, अघोष। हाँ जी, ये तीन, ये तीन हो गए। फिर संवार, नाद और घोष, ये तीन हो गए। इसके बाद है आपका अल्प प्राण, ये एक हो गया, ठीक। और उसके बाद बात आती है महाप्राण, उसके बाद आता है उदात्त, अनुदात्त, अनुदात्त और स्वरित, ठीक है, चार ये, तो चार तीन सात तीन दस एक ग्यारह, कुल ग्यारह भेद हैं आपके बाह्य प्रयत्न के। अब हम जान लेते हैं इन बारह प्रयत्नों के बारे में, ठीक है। तो देखिए, हमने अपने पहले चैप्टर में maheswar sootra जब पढ़ रहे थे तब हमने प्रत्याहार बनाने सीखे थे, ठीक है। अब देखिए वो कितना यूजफुल है, और जिन विद्यार्थियों को प्रत्याहार बनाना नहीं आता है वो वीडियो पॉज कर दें और अभी पहला वीडियो जा कर के देखें, अध्याय वन जो है संस्कृत का वो जा कर के देखें, प्रत्याहार बनाना सीख जाएं, उसके बाद यहीं से कंटिन्यू करें। तो जिनको आता है वो मेरे साथ बनाएंगे, ठीक है। तो लिखा हुआ है खर प्रत्याहार। तो खर प्रत्याहार कहाँ से, ख से शुरू करना है ना, तो हमें मालूम है क्या होता है, ख फ छ, ठ, त, च, ट, त, व, क, प, य, श, स, स, र। ठीक है, तो आप देख रहे हो ना, खा से शुरू किया, रा पे खत्म किया, खा से शुरू किया, रा पे खत्म किया। और ये हलंत वाले जो वर्ण होते हैं इनको तो कंसीडर ही नहीं किया जाता है, तो भैया हटा देते हैं, हम इग्नोर कर देते हैं इसको। ठीक है, तो हमने इग्नोर किया तो हमें कौन-कौन से वर्ण मिलते हैं? ख, फ, छ, ठ, त, च, ट, त, क, प, श, स, स। ठीक है, तो ये यानी कि वर्ण, वर्ण जो है कौन-कौन से, प्रत्येक वर्ग के प्रथम और द्वितीय और श, स, श। ठीक है, आपने देखा कितना आसान हो गया, केवल आपने खर नाम याद रखा और आपको पता चल गया कि यही आपके विवार होते हैं, श्वास होते हैं और अघोष होते हैं। तो आपने देखा यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल्स की ऐसी भरमार है जो आपको शॉर्ट ट्रिक्स बताते हैं। अरे शॉर्ट ट्रिक्स रटने की क्या ज़रूरत है, संस्कृत खुद ही अपने आप में बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक के लिए पड़े हैं। ठीक है, बस ज़रूरत जो है वो है कायदे से उन चैप्टर्स को पढ़ने की। ठीक है, अब प्रत्याहार जिन्हें बनाना नहीं आता उनको खर भी नहीं मालूम है क्या होता है। अब जब खर नहीं मालूम है तो उंगलियों पे बस वो रटते रहेंगे कि ख फ छ ये होता है भैया, हाँ प्रथम द्वितीय और आपके श श श। इसके बाद फिर संवार नाद घोष जब पढ़ेंगे तो वहां पे कुछ और मिल जाएंगे। ऐसे ही जब पेपर में जाएंगे तो खिचड़ी पका करके कंफ्यूज हो जाएंगे और बैठे रहेंगे। ठीक है, तो आपको बहुत सारी ट्रिकें नहीं याद रखनी है, आपको एक मूल फॉर्मूला याद रखना है, उसी से ही आपके सारे क्वेश्चंस लग जाएंगे। ठीक है, तो जो खर प्रत्याहार होता है वही क्या कहलाते हैं, विवार कहलाते हैं, श्वास कहलाते हैं और अघोष कहलाते हैं। अब बात करते हैं संवार, नाद या घोष की। ठीक है, तो इसके अंतर्गत आता है हर्ष प्रत्याहार। ठीक है, क्या आता है? हर्ष प्रत्याहार आता है। तो चलिए अब भाई हम हर्ष प्रत्याहार देख लेते हैं, कहाँ से शुरू होगा। हर्ष प्रत्याहार यानी ह, य, व, र, ट, ल, ड़, इम, अंग, गण, इम मंगणनम, झबई, घड़, धश, जब, ग, ड़, ड, श, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ह से शुरू किया और सा पे खत्म किया, ठीक है। अंतिम वर्ण नहीं लिए जाते हैं तो अंतिम वाले हम हटा देते हैं भाई, ठीक है। ये लो हटा दिया हमने, ठीक, लो हट गया। तो कौन कौन से? ह, य, व, र, ल, य, म, अंगा, ड़, न, झ, भ, घ, ड़, द, ज, ब, ग, ड़, द, यानी कि प्रत्येक वर्ग के तीसरे, चौथे और पांचवे प्लस अंतस्थ। अंतस्थ कौन कौन से होते हैं भाई? य, व, र, ल। ये तो हमारे जब हमने प्रत्याहार लिखे थे तभी कवर हो गए, ठीक है। हा भी कवर हो गया, तो हमें इतना याद करने की जरूरत ही नहीं है, हमें बस याद करना है कि हर्ष, प्रत्याहारी, संवार, नाद और घोष कहे जाते हैं। इसके बाद बात करते हैं अल्प प्राण की। तो जितने भी आपके विषम स्थानों पर वर्ण होते हैं, वर्गों के विषम स्थानों पर वर्ण होते हैं, उन्हें हम क्या अल्प प्राण कहते हैं। अल्प प्राण में ही आपके अंतस्थ भी आ जाते हैं, यानी अर्धस्वर य, व, र और ल, इन्हें हम क्या कहते हैं? अल्प प्राण कहते हैं। I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम अगले प्रयत्नों की तरफ बढ़ते हैं जो कि महाप्राण है, ठीक है। तो महाप्राण में क्या है? अल्प प्राण क्या था? प्राण मतलब होता है वायु, ठीक है, अल्प यानी थोड़ा। तो जब भी उच्चारण में थोड़े वायु निकलती है तो उसे हम अल्प प्राण कहते हैं, और महाप्राण जब भी अधिक वायु निकलती है तो उसे हम महाप्राण व्यंजन कहते हैं, ठीक है। तो अल्प प्राण में क्या था? विषम स्थान थे, और महाप्राण में आपके क्या होंगे? सम स्थान वाले वर्ण होंगे, प्लस श, श, स, ह, यानी जितने भी आपके ऊष्म है ना, श, स, स, ह, ये सभी महाप्राण की श्रेणी में आते हैं। फिर बात करते हैं उदात्त, अनुदात्त और स्वरित की। तो जितने भी आपके स्वर वर्ण होते हैं वो उदात्त, अनुदात्त और स्वरित की श्रेणी में आते हैं। दोस्तों ये स्वरित लिखा हुआ है, स्वनिम नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो कंफ्यूज ना हो कि ये स्वनिम नहीं है, ये स्वनिम नहीं है, ये स्वरित है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने देखा प्रयत्न दो प्रकार के होते हैं, बाह्य प्रयत्न और अभ्यंतर प्रयत्न। अभ्यंतर प्रयत्न अभ्यंतर प्रयत्न आपके पांच प्रकार के होते हैं और बाह्य प्रयत्न आपके ग्यारह प्रकार के होते हैं। आज के चैप्टर में बस इतना ही है, ठीक है। तो इस चैप्टर को अच्छे से रिवाइज करिएगा और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।